सर्फरास खान का डेब्यू कनफर्म हो गया है सर्फरास खान डेब्यू करने वाले हैं तीसरे टेस्ट मैच में इंडिया के लिए फाइनली वो दिन आ जाएगा क्योंकि एक खिलाली का पत्ता कटना तैमाना जा रहा है अगर टीम इंडिया जो पुराना वाला गड़ित है यानि के वाइजग वाले गड़ित पे चलेगी तो सर्फरास खान की प्लेइंग 11 में इंट्री कनफर्म है दो चीज़े बताने वाला हूँ पहले आपको स्कॉर्ड बताता हूँ जो तीसरे टेस्ट मैच के लिए स्कॉर्ड है उसके अंदर रोहिश शर्मा यश्रस्तुजी जैसवाल उपन के हिसाब से है मैं पूरे स्कॉर्ड को नहीं सिर्फ टीम को बता के चल रहा हूँ फिर उसमें फिर रिशुब मंगिल, केल, राहूल भी है लेकि सब्जेक्टिव फिटनेस है रजट पाटिदार, सर्फरास खान, दुरुव जुरेल, केस भरत और अश्विन है रविन्द जडेजा है, अगीन सब्जेक्टिव फिटनेस है, फिर अक्षर पतेल, वाशिंग्टन सुंदर, कुलदीप यादव, मुहमास सिराज, मुकेश कमार, अक्षदीप अकाश दीप, RCB से सीधा टीम इंडिया में आए है, क्योंकि उन्होंने इंग्लेंड लाइंस के अगिंस बहुत शांदर परफॉर्मस किया था, लेकिन इसमें जब आप टीम को देखेंगे, तो more or less same टीम है, रविन्द जडेजा की एंट्री हुई है, तो अगर आप रवि अगर श्रेयस आयर की जगा सीधा सीधा, क्योंकि आपको याद होगा, रजट पटिदार विराट कोली के रिप्लेस्मेंट के तौर पर आए थे, तो ऐसे में अगर विराट कोली तो अवेलेबल है नहीं है, बाकी तीन मैच की सीरीज के लिए भी, तो ऐसे में विराट कोली नहीं, बलकि सीधा सीधा रजट पाटिदार, क्योंकि विराट कोली की जगा खेल रहे हैं, खेलेंगे, और उनकी रिप्लेस्मेंट के तौर पर आए थे, अब उसके बाद नंबर आता था श्रेयस आयर का, अब जब श्रेयस आयर नहीं है, वो बाहर हो गए तो सीधा सीधा सरफरास खान की टीम में एंट्री बनती है, केल रहूल अभी पूरी तरह से फिट नहीं है, या फिर आप जब दो काराम दे चुके हैं, आप रहदरबाद में केल रहूल को खेलाया था, दूसरे टेस्ट मैच में आप बिना रहूल के खेले थे, आप जीते थे, आप एक बा परचेंगे बात है, आपके पास एक प्रॉपर एक्स्ट्रा बेटिंग हो जाएगी, आप बुमरा रहेंगे, आप वाइस कैप्टन भी हैं बुमरा, तो बुमरा के साथ में आप स्पिन के साथ जाएए, तो जादा बैतर रहेगा, अगर को खिलाना खिलाईए, आप उके श stat देखेंगे first class cricket के तो वो रज़त पाटिदार पर सर्फरास खान बहुत ज्यादा भारी परता दिखाई देते हैं ऐसे में आप कह सकते हैं कि रोहिष शर्मा और रहुल द्रविड कोच और कप्तान दोनों के दोनों सर्फरास को मौका दे सकते हैं domestic में record शांदार है उनके पा जगा भी बनती है तो जो लोग यह कह रहे हैं कि यह सर्फरास की जगा नहीं बनती मेरे हिसाब से ऐसे जगा बनती है बाकि आपको क्या लगता है कि सर्फरास की जगा बनती है या फिर अभी आराम की ज़रूत है और आराम देने के ज़रूत है मुझे कौन में जरूर झाल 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 झाल